आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग PHP को यूज़ करके File Upload का कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझने वाले हैं। आपने देखा होगा बहुत बार जब भी हम यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल करते हैं या किसी भी तरीके की फॉर्म को फिल करते हैं तो आपसे आपकी फ़ोटोग्राफ यहाँ पे पूछी जाती है। आपका फ़ोटोग्राफ हो गया, सिग्नेचर हो गया, कोई आईडी प्रूफ हो गया या कोई भी ऐसा फाइल है जो आपको अपलोड करना है, तो वो आप अपनी वेबसाइट के ऊपर यूज़र से कैसे कराओगे वो मैं आपको सिखाऊंगा। इसको डेटाबेस में कैसे स्टोर करोगे वो मैं आपको सिखाऊंगा, और इस फाइल को प्रॉपरली कैसे स्टोर करोगे वो भी हम यहाँ पे सीखेंगे, और एट द सेम टाइम कैसे उस फाइल को जो आपने यहाँ पे अपलोड कराया है वो आप यहाँ पे डिस्प्ले करा सकते हो, ये भी हम यहाँ पे प्रॉपरली फुल्ली डिटेल में सीखने वाले हैं। तो सारी ही चीज़ें मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी वे में कवर अप कर दूंगा। मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आप सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे सीख सके। ऑलराइट, सो फटाफट से हम लोग यहाँ पे इसके डेमो को चेक कर लेते हैं ताकि आपको एक आइडिया हो कि एट द एंड ये मॉड्यूल हमारा किस तरीके से जाएगा और आप यहाँ पे क्या बना करके इसको रेडी करने वाले हो। मैं फटाफट से इस फॉर्म को यहाँ पे फिल कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे एंट्रीज को पास कर दिया है, मैं इसको एक्सेप्ट भी कर रहा हूँ एंड File Upload के ऊपर मैंने यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद आपको अपने कंप्यूटर से एक पाथ सेलेक्ट करना है जहाँ भी आपकी फाइल पड़ी हुई है और आप जिसको अपलोड करना चाहते हो। सिंपली उस फाइल के ऊपर क्लिक करें, ओपन के ऊपर क्लिक करें, उसका नाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है, रजिस्टर के ऊपर क्लिक करना है, तो आप देखोगे डेटा इंसर्टेड इनटू डेटाबेस, इसके ऊपर क्लिक करें। अगर मैं यहाँ पे आकर के इसको रिफ्रेश करके दिखाऊं तो 4 नंबर की एक एंट्री पास हो गई, उसका पूरा का पूरा आपको एंट्री यहाँ पे देखने को मिलेगा। और अगर मैं यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करता हूँ तो कुणाल की सारी की सारी एंट्री यहाँ पे पास हो जाएंगी एंड इवन आपको उसका फोटोग्राफ भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो हम यहाँ पे यही क्रिएट करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जो भी मैंने आपको डेमो में चेक कराया, आज के इस वीडियो के अंदर स्पेसिफिकली हम लोग यहाँ पे File Upload को फोकस करने वाले हैं एंड File Upload के अंदर हम लोग यहाँ पे Image Upload को फोकस करने वाले हैं। इन्हीं तरीकों को यूज़ करके आप किसी भी तरीके की फाइल को यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। इंसर्ट कैसे करना है, अपडेट कैसे करना है, डिलीट कैसे करना है, ये सारा कुछ मैंने ऑलरेडी अपने CRUD वाले सीरीज़ के अंदर सिखा दिया है। तो अगर आपको ये सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में सीखना हो तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हो, आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप बाकी वीडियोस को देख करके सीख सकते हो। क्योंकि आज मैं स्पेसिफिकली डायरेक्ट आपको File Upload कराने वाला हूँ। तो पहले हम लोग इसको एक सेपरेट फाइल के ऊपर क्रिएट करेंगे और उसे बनाएंगे, उसके बाद हम लोग उसको इस प्रोजेक्ट के अंदर इंप्लीमेंट करेंगे जो कि हमारा CRUD का सीरीज़ है। ऑल राइट, सो कहीं भी जो आपने डेटाबेस वगैरह क्रिएट किया हो वहाँ पे एक नया टेबल क्रिएट कर ले प्रैक्टिस पर्पज़ से। सो मैं यहाँ पे इसके नाम के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देखोगे हमारे पास है न्यू, न्यू के ऊपर क्लिक करें, कोई भी नाम रख दो इस टेबल का फ़र्क नहीं पड़ता। मैं यहाँ पे रख देता हूँ File Upload.
बट File Upload रिजर्व्ड हो सकता है तो हमें एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो मैंने कर दिया इसको S T D underscore I M G student image. यहाँ पे आपको उस फील्ड का नाम पास करना है, तो मैंने कह दिया इसको पिक्चर का सोर्स है, इमेज का सोर्स है, तो आप ऐसा कुछ यहाँ पे लिख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे इमेज अंडरस्कोर सोर्स पास किया है। मेक श्योर स्पेसेस का यूज़ ना करे, वरना प्रॉब्लम में फंसोगे और काम नहीं करेगा। टाइप रहने वाला है हमारा वेर कैर। जब भी आप इमेज को अपलोड करोगे तो वो किसी फोल्डर में होगा, तो ऊपर की लोकेशन बहुत ज़्यादा बड़ी हो सकती है। तो इसके लिए एक बड़ी वैल्यू पास करें, 300-400 सफिशिएंट होता है, आप इतना इसको रख सकते हो। इसके बाद हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे, सेव गो जो भी ऑप्शन आपको मिलता है अपने जैम्प के वर्जन में, सिंपली उसको डन करें एंड एक टेबल को यहाँ पे क्रिएट करें। तो ये हमारा बन करके आ चुका है। ब्राउज पे क्लिक करूँगा तो करेंटली ये हमारा यहाँ पे एम्प्टी है। इसी के साथ साथ मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मेरे फोल्डर को यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ जो हमने CRUD के नाम से क्रिएट किया था। तो ये हमारा फोल्डर है CRUD का, जो कि हमारे एस टी डॉक्स के अंदर है। मैं रिकमेंड करूँगा जो न्यू यूज़र है, जिनको नहीं मालूम है, प्लीज़ मेरी इस सीरीज़ को फॉलो करें ताकि आपको सारी चीज़ें प्रॉपरली समझ में आए। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, एक फोल्डर बना रहा हूँ, तो राइट क्लिक करना है आपको, न्यू, न्यू पे जाने के बाद आपको एक फोल्डर क्रिएट करना है। ये हो जाने के बाद कुछ भी नाम दे दो इसका। मैंने कहा यहाँ पे Images, ठीक है, Images का मैंने यहाँ पे इसको नाम दिया। ऑब्वियसली करंटली यहाँ पे एम्प्टी होने वाला है तो कुछ भी आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलेगा। फटाफट से इस फोल्डर को यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि इसके अंदर हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं। मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर को, यानी कि सबलाइम टेक्स्ट एडिटर को, जो अब तक हम यहाँ पे यूज़ करते हुए आ रहे हैं। एंड अपने फोल्डर को यहाँ पे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ ताकि उसका कोड मैं यहाँ पे कर सकूँ। तो मैं यहाँ से एक बार बैक आ रहा हूँ एंड जैसा मैंने आपको पहले सिखाया था उसी तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करके मैं इस फोल्डर को यहाँ पे ले आया। हमें यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट करना है। सबसे पहले तो मैं इस फोल्डर को एक बार ओपन कर लेता हूँ और कोई भी नाम से एक न्यू फाइल क्रिएट कर लो। तो मैंने इसके ऊपर राइट क्लिक किया, न्यू फाइल किया, let's go with file upload dot P H P, ये मैंने इसका नाम दिया। यहाँ पे नहीं, इसको सेव करते time file upload dot P H P, make sure यहाँ पे इसका ऑल फाइल सेलेक्टेड हो, सेव के ऊपर क्लिक करें एंड इसे यहाँ पे सेव करें। PHP के अंदर अगर आपको फाइल्स को अपलोड कराना है, जैसा कि मैंने आपको चेक कराया, तो आप डायरेक्टली उसको नहीं कर सकते। इस चीज़ के लिए हमें कुछ परमिशंस अलाउ करनी पड़ती है अपने सर्वर के अंदर, जो कि यहाँ पे हमें करना पड़ेगा। जहाँ भी आपने अपना XAMPP सर्वर इंस्टॉल किया है, सिंपली आप जाओगे उसके सी ड्राइव में। सी ड्राइव में जाने के बाद आपको जाना है XAMPP में, बेसिकली जहाँ भी आपने इंस्टॉल किया है। अगर आप वैम्प यूज़र हो तो वैम्प को ओपन करें, वहाँ पे आपको डायरेक्टली बिन का एक फोल्डर यहाँ पे मिलेगा, सिंपली आपको उसको ओपन कर लेना है। हमारे केस में हम लोग यहाँ पे XAMPP का यूज़ कर रहे हैं, अपाचे एंड MySQL हमने ऑन रखा हुआ है, तो हमें XAMPP को ओपन करते ही यहाँ पे डायरेक्टली नीचे PHP का एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपली हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। वैम्प यूज़र को बिन फोल्डर के अंदर ये देखने को मिलेगा। वैम्प यूज़र के लिए यहाँ पे एक PHP का फोल्डर होगा, उसको ओपन करना, आपके PHP का वर्जन नंबर होगा उसको ओपन करना, सेम आप इसी जगह पे पहुंच जाओगे। हम यहाँ पे XAMPP का यूज़ कर रहे हैं तो फिर से देख लो, XAMPP को ओपन करना है आपको, यहाँ से PHP को ओपन करना है और यहाँ पे आपको एक फ़ाइल सर्च करना है P H P dot I N I. तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ, मैंने यहाँ पे पी टाइप किया तो मैं यहाँ पे आ गया। आप देखोगे पी की एक फाइल ये रही, एक ये है कॉन्फ़िगरेशन सेटलमेंट फाइल। हमें P H P dot I N I file चाहिए, तो बहुत सारे फाइल आपको दिखेंगे। कॉन्फ़िगरेशन जो आपको दिखता है ना, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज़ पे आ जाओ। तो आप यहाँ पे चेक करोगे ये हमारी P H P dot I N I file है। सिंपली इसको डबल क्लिक करके ओपन करें। फुल स्क्रीन कर रहा हूँ यहाँ पे। यहाँ पे हमें एक चीज़ सर्च करनी है। अगर आप फाइल में जाओगे, यहाँ पे आप जाओगे एडिट पे, एडिट पे जाने के बाद आपको जाना है फाइंड या कंट्रोल एफ आप प्रेस कर सकते हो। आप यहाँ पे टाइप करें file underscore upload, file underscore upload और सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो आप देखोगे फाइल अंडरस्कोर अपलोड या अपलोड्स जो भी कह लो वो ऑन है, ओ कैपिटल है। आपके केस में बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये यहाँ पे ऑफ हो। मेक श्योर यहाँ पे इसको आप ऑन ज़रूर करें, जिस तरीके से मैंने लिखा है उसी तरीके से आपको इसको लिख देना है। इसके बाद आप इसको कंट्रोल एस करके सेव करें एंड अपने जैम्प सर्वर को जो भी आपने ऑन किया है उसको बंद करें, इसको क्लोज करें एंड दोबारा ऑन करके इन सारी चीज़ों को ऑन करें ताकि सारा कुछ आपका रीस्टार्ट हो जाए एंड सेटिंग आपकी प्रॉपरली यहाँ पे ये पिक कर ले। इतना ही काम आपको यहाँ पे करना है। अब मैं यहाँ पे आ रहा हूँ अपने कोड के अंदर एंड जो फाइल हमने क्रिएट किया है फटाफट से मैं यहाँ पे कुछ कोड यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। तो मैंने PHP को स्टार्ट कर लिया, नीचे आकर मैंने PHP को यहाँ पे क्लोज कर दिया। इसके बीच में हम यहाँ पे अपना कोड करने वाले हैं। एरर रिपोर्टिंग का यूज़ कर लेते हैं, हमने ऑलरेडी सीखा है। जो भी वार्निंग्स आएंगी वो यहाँ पे इग्नोर हो जाएगा। तो मैंने कहा एरर रिपोर्टिंग फॉल्स, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा हमारा ज़ीरो। ये कह करके मैं इसको यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ एंड I think हमें सेपरेट करने की ज़रूरत नहीं है। इसके नीचे आते हैं, यहाँ पे आकर के हमने यहाँ पे HTML के टैग को स्टार्ट किया, टाइटल दे दिया मैंने इसको File Upload. ये ऊपर की चीज़ों को आप कट कर सकते हो, फिलहाल के लिए हमें इसका कोई यूज़ नहीं है तो मैं इसको यहाँ से हटा रहा हूँ। बॉडी टैग को थोड़ा सा सेपरेट कर रहा हूँ एंड यहाँ पे मेन चीज़ है हमारा। उससे पहले इस फाइल को ज़रा हम यहाँ पे एसेस करते हैं। कैसे करोगे? लोकल होस्ट स्लैश आपके फोल्डर का नाम स्लैश आपके फाइल का नाम। हमारे केस में क्या है वो file upload dot P H P. तो मैंने कहा इसको file upload dot P H P, enter press करें तो ऑब्वियसली ये करंटली एम्प्टी है, टाइटल हमारा यहाँ पे आ चुका है। मैं यहाँ पे आ रहा हूँ, यहाँ पे आने के बाद हमें यहाँ पे फॉर्म टैग का यूज़ करना है। तो यहाँ पे आकर के मैंने इसको फॉर्म टैग प्रोवाइड किया एंड इसके बीच में हमें चाहिए एक इनपुट टाइप। तो यहाँ पे आकर के इनपुट टाइप हो जाएगा आपका इसका फाइल। जैसे ही आप HTML का इनपुट टाइप फाइल यूज़ करते हो तो आपके सामने कुछ ऐसा डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है जिसके ज़रिए आप फाइलों को अपलोड करा सकते हो। इसी के साथ साथ हमें एक सबमिट बटन भी चाहिए है, वो भी बना लेते हैं। डिज़ाइन को इग्नोर करें, हम आगे जा कर के सही कर लेंगे। करंटली हमारा मोटिव है इसकी वर्किंग को समझना, डिज़ाइन हम बहुत ही जल्दी इसको करेंगे। नीचे आता हूँ मैं एंड यहाँ पे बनाया मैंने input type equals to submit.
सबमिट ही रखे, बटन ना रखे, प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। ब्रेक टैग की हेल्प से उसको मैं यहाँ पे नीचे शिफ्ट कर रहा हूँ। सेव एंड रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे बटन हमारा यहाँ पे आ चुका है। एक और ब्रेक टैग यहाँ से कॉपी कर लेते हैं एंड यहाँ आकर के पेस्ट कर देते हैं। सेव एंड रिफ्रेश करके देखेंगे तो ये भी हमारा प्रॉपरली यहाँ पे विजिबल हो गया। अब यहाँ पे आ जाएंगे हम लोग और इस बटन का एक नेम प्रोवाइड कर देंगे। तो नेम डाल देता हूँ मैं यहाँ पे सबमिट। अब ये सबमिट का इस सबमिट का आपस में कोई लेना देना नहीं है। आप चाहें तो कुछ और नाम यहाँ पे दे सकते हो, लेकिन इसी नाम को आपको नीचे फॉलो करना है PHP के अंदर, ठीक है। अब इस बटन के ऊपर क्या दिखाना है, सबमिट लिखा है, तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे दिखाई दे Upload File। तो यहाँ पे मैं आ गया, इसकी एक वैल्यू प्रोवाइड कर दी Upload File. कैपिटल स्मॉल का फिलहाल तक कोई चक्कर नहीं है, जैसा आप लिखोगे वैसा आपको देखने को मिलेगा। कैपिटल स्मॉल का चक्कर आपको PHP के अंदर देखने को मिलता है, तो वहाँ पे एज इट इज़ वैसा ही रखे जैसा मैं कर रहा हूँ। फॉर्म टैग के अंदर हमें इसका यहाँ पे बताना पड़ेगा एक्शन, कि भाई जब बटन के ऊपर क्लिक हो जाएगा तो यूज़र को कहाँ भेजना है। मैंने कहा कहीं मत भेज, इसी पेज के ऊपर छोड़ दे। तो या तो उसको ब्लैंक छोड़ दो या हैश लगा दो, बात एक ही है। मेथड कौन सा यूज़ करना है, अगर आपने सारी वीडियोस को अब तक फॉलो अप किया है तो आपको पता होगा दो ही मेथड है फॉर्म पे डील करने के, एक गेट है एक पोस्ट है। गेट सिक्योर नहीं है, यूआरएल पे सारी चीज़ें दिख जाती हैं, पोस्ट काफ़ी हद तक सिक्योर है। तो हम भी यहाँ पे पोस्ट यूज़ करने वाले हैं। आप गेट का यूज़ करोगे तो काम नहीं करेगा, 99% लोगों का काम नहीं करेगा। सो File Upload जो है ना वो आपका सिक्योरिटी के साथ काम करता है, तो आपको पोस्ट मेथड का ही यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा, तो ये भी आपको रखना है। इसके साथ साथ जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपकी एनक्रिप्शन टाइप, कि कौन सी एनक्रिप्शन का आप यूज़ करोगे सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए। तो वो हो जाएगा हमारा File Upload के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर ये नहीं लिखोगे तो भी आपका डेटा यहाँ पे डेटाबेस में स्टोर नहीं होने वाला। तो यहाँ पे हमें देना है मल्टी पार्ट, बिना स्पेस के मल्टी पार्ट लिखना है आपको, slash form minus data. Zoom कम करके दिखा देता हूँ, तो आपको लिखना है यहाँ पे encryption type E N C type equals to multi part form minus data, बीच में आपका एक स्लैश लगा हुआ है। तो इसी के साथ हमारा डिजाइनिंग का पोर्शन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब फाइनली हमें इसके बैकएंड के PHP के कोड के ऊपर काम करना है ताकि Images को हम यहाँ पे अपलोड करा सके। लेकिन उससे पहले मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो, आपको अपने लिए एक डोमेन नेम, एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के उन सर्विसेज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हो। डोमेन रेसर आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, प्योर एसएसडी डिस्क स्पेस, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपकी website secured and twenty times faster load होता है। इसी के साथ साथ आपको एसएसएल सर्टिफिकेट भी यहाँ पे फ्री मिल जाता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से, जिसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक जी बी एस एस डी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिल जाता है।
सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान में आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के सर्विसेज को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। ऑल राइट, सो इसके बैकएंड की वर्किंग के लिए मैं आ गया यहाँ पे कोड में। जहाँ भी आपका एच टी एम एल ख़त्म होता है ना, उसके नीचे आ जाओ। यहाँ पे आपको PHP को स्टार्ट करना है एंड नीचे आकर के उसको बंद कर देना है। तो मैं फटाफट से करेक्ट कर देता हूँ। PHP start and PHP हमारा यहाँ पे हो गया क्लोज। एक पेज के अंदर आप पचास बार स्टार्ट क्लोज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे ऊपर भी तो किया ही है, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले तो मुझे यहाँ पे एक वेरिएबल डिफाइन करना पड़ेगा कि भाई फ़ोटोज़ को अपलोड करना कहाँ है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो हमने Images नाम का एक फ़ोल्डर ऑलरेडी क्रिएट कर लिया है। आपके फोल्डर का नाम आप थोड़ा सा ध्यान दें, तो वो मैं यहाँ पे आकर के कहता हूँ इसको। तो मैंने यहाँ पे एंटर प्रेस किया, डॉलर फोल्डर। इस डॉलर फोल्डर की जगह पे आपको जो लिखना है लिखो, ये वेरिएबल का नेम है, लेकिन मेरे जैसा रखोगे तो आगे कोड में आपको ईजी पड़ेगा। तो मैंने कहा dollar folder equals to, double quote के अंदर आपको अपने फोल्डर का नाम बताना है, लेकिन स्लैश लगा करके। PHP के अंदर स्लैश का मतलब ये होता है कि ये आपका एक फोल्डर का नाम है। क्या नाम है हमारे फोल्डर का? Images नाम है, ठीक है। तो जो भी आपने अपने फोल्डर का नाम रखा है वो एज इट इज़ यहाँ पे प्रोवाइड करे। साइड में स्क्रॉल करके आपको कंटिन्यू करना है। सेमीकोलन को भी आपको यहाँ पे लास्ट में लगा देना है। जिस तरीके से अब तक हमने गेट को यूज़ किया है, डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट को यूज़ किया है, फाइल्स पे डील करने के लिए एक वेरिएबल है यहाँ पे डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स, और ये आपको कैपिटल में ही लिखना है, तो ये हो जाएगा आपका। अब इसके अंदर हमें सिंगल कोट नहीं चाहिए, हम यहाँ पे डबल कोट का यूज़ करने वाले हैं। बाहर आकर के सेमीकोलन लगा रहा हूँ। इसके बीच में क्या पास करेंगे, ये जो हमने दे रखा है ना, इनपुट टाइप हो गया फाइल, इसका नेम हमने कुछ भी नहीं दिया, तो मेक श्योर आप इसका एक नेम पास करें। तो मैंने कह दिया इसका नाम हो जाएगा बिना स्पेस के अपलोड फाइल। मैं इसे यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ ला करके इसको पेस्ट कर देता हूँ। एक बार मैं आपको इसको प्रिंट करा के दिखा देता हूँ। तो मैंने कह दिया इको, ठीक है। इसको सेव करें और यहाँ आकर के इसको रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश करने के बाद चूज़ फाइल पे क्लिक करें, जो भी आपका इमेज हो उसके ऊपर क्लिक करें, ओपन पे क्लिक करें एंड अपलोड पे क्लिक करें। मैं इसको इंग्लिश कर रहा हूँ। आप देखोगे एक चीज़ मुझे यहाँ पे ये हाईलाइट करता, जूम करने पे कहता एरे, कि भाई ये तो एरे है। PHP के अंदर जब भी आप फाइल को अपलोड करोगे ना, तो वो एक एरे के फॉर्मेट में स्टोर होता है। अब एरे अपने अंदर बहुत सारे डेटा को रख सकता है, जैसे कि इमेज का नाम क्या था, उसकी टाइप क्या थी, उसका एक्सटेंशन क्या है, कितने साइज़ का इमेज है, उसका क्या बेसिकली उसमें कितने बाइट्स बिट्स क्या कंज्यूम हुआ है, वो पूरा डेटा ये स्टोर करके रखता है। अगर आपको इसको प्रिंट कराना है वो भी आप कर सकते हो कि क्या क्या इसने अपने अंडर स्टोर करके रखा हुआ है। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से इतने लाइन को कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि अभी हम यहाँ पे समझ रहे हैं, एंड इस वाले लाइन को हमें कमेंट आउट कर देना है, फिलहाल के लिए इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। एक फंक्शन है आपके पास PHP के अंदर प्रिंट अंडरस्कोर आर, अगर आपको एरे की वैल्यू को प्रिंट कराना है तो, एंड इसके अंदर आपको उसको पेस्ट कर देना है और ये सेमीकोलन आपको बाहर लगाना है, ठीक है, इस बात का ध्यान दे। अब अगर हम यहाँ पे आएंगे और इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे आपके सामने काफ़ी डेटा आ गया। अगर नहीं आता है ना तो पेज रिफ्रेश करना, इस हैश को हटा करके दोबारा एक File Upload कर लेना। तो आप यहाँ पे देखोगे कहता एरे, मैंने इस फाइल की क्या क्या डेटा जो है अपने पास स्टोर करा के रखी है। कहता नेम क्या है उसका, Kunal dot P N G, type क्या है, एक फ़ोटो है, पी एन जी फाइल है। क्या प्रूफ है इसका? तो अगर मैं यहाँ पे आकर के देखूँ तो नाम तो मुझे सामने ही दिख रहा है कुणाल। अगर मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूँ तो ये रहा इसका नाम, ये रहा इसका पी एन जी फाइल टाइप इसकी, ठीक है। इसी के साथ साथ हमें और भी डेटा मिल रहा है। कहता है एक पी एन जी इमेज है, मैं इसकी एक टेम्प्रेरी फाइल बनाऊंगा। PHP क्या करता है, आपके हर एक फाइल को ना एक टेम्प्रेरी नेम प्रोवाइड करता है और उसकी एक टेम्प्रेरी कॉपी बनाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम उस टेम्प्रेरी के बेसिस पे ही ओरिजिनल फाइल को सेव करा पाते हैं। टेम्प्रेरी नाम दे दिया इसने ये T M P underscore name से। एरर कुछ भी नहीं आया, इमेज आपकी इतने साइज़ की है, बेटर है। तो अब तक हमारे पास ये डेटा यहाँ पे आ चुका है। इस डेटा को हम आगे चल के यूज़ करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया विद द हेल्प ऑफ इसका टेम्परेरी नेम, टेम्परेरी लोकेशन, हम इस फाइल को बहुत ही ईजिली अपलोड कर सकते हैं। कंट्रोल जीरो से मैंने यहाँ पे जूम को हंड्रेड परसेंट कर दिया। यहाँ पे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है इसका नेम जो कि है N A M E, and है आपका टेम्परेरी नेम जो कि है T M P underscore name. In future अगर आपको इस जगह पे कुछ और देखने को मिलता है आप उसी को यूज़ करोगे। करंटली जो भी दो चीज़ें यहाँ पे मुझे मिल रही है मुझे उनकी रिक्वायरमेंट है। मैं फ़िलहाल के लिए इस टेम्परेरी नेम को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और अपने कोड के अंदर आ जाएंगे। ये प्रिंट आर फंक्शन आपको समझाने के लिए था, फिलहाल के लिए मैं इसे कमेंट आउट कर रहा हूँ। ऊपर वाली लाइन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उसको मैं यहाँ पे वापस ले आया। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, अब हमारा कोड हो गया पहले की तरह। यहाँ पे ये कोई वैल्यू शो नहीं करने वाला आपको। मैं यहाँ पे आपको दूसरी फाइल एक बार फिर से सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। तो अब ये पिछला वाला चीज़ काम नहीं करेगा। अगर स्टिल दिखाता है तो ये ऊपर का हटाए एंड एंटर प्रेस करें। और एक काम करते हैं, इसको हम लोग एक बार सेव कर लेते हैं और यहाँ पे आकर के एक फ़ाइल को मैं आपको चूज़ करके दिखा देता हूँ। ऑलराइट, सो ये हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। अब इसकी हेल्प से मेरे पास यहाँ पे क्या हुआ, File Upload हो गया। साथ ही साथ आपको एक और स्क्वायर ब्रैकेट लगाना है और इसके अंदर आपको डबल कोट पास करना है। और यहाँ पे हमारे पास एक क्या था नेम और एक था हमारा टेम्परेरी नेम। नेम आप इस जगह पे पास कर दोगे कि भाई अपलोड फाइल, यानी कि जो इनपुट टाइप फाइल है, जो भी उसका नेम है, जो भी अपलोड हो रहा है वो लेकर के आ जाओ, उस फाइल को अपलोड करा ले, अपने पास बुला ले, साथ में उस फाइल का नेम को भी अपने पास बुला करके रख ले। इस लाइन को आपको कॉपी कर लेना है। मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ और ऊपर छोड़ देता हूँ, आप डिलीट कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, बट आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने इसको छोड़ दिया।
इसे कॉपी करके आपको यहाँ पे पेस्ट करना है। मैंने आपको बताया कि हम दो चीज़ों के ऊपर डील करने वाले हैं। एक तो हो जाएगा हमारा उसका नाम और दूसरा हो जाएगा हमारा टेम्प्रेरी नेम, जो कि है T M P underscore name. तो इन दोनों चीज़ों को मैंने बुला लिया कि Upload File से उसका नाम बुला ले एंड साथ में उसका टेम्प्रेरी नेम बुला ले। अब इसको मैं क्या करूँगा ना, इस इको की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, इसको एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देते हैं। तो मैंने कहा यहाँ पे dollar file name equals to, अब इसके अंदर क्या होगा ना, इस फाइल नेम की जगह पे आप जो मर्जी लिख लेना, फिर आप आगे भी चेंज करते हुए चलना, जो भी उस फाइल का नाम होगा वो फाइल नेम के नाम के वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा। इसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया टेम्पररी नेम, तो T E M P N A M E. अब इस टेम्प नेम के अंदर क्या होगा, उस फाइल का आपका टेम्पररी नेम जो भी हमने स्टोर किया है ये ऑटोमेटिकली PHP जनरेट करता है टेम्पररी नेम, तो यहाँ पे उसका टेम्पररी नेम भी जनरेट होकर के स्टोर हो जाएगा। अब मुझे बताना पड़ेगा ये File Upload हो करके सेव कहाँ कराना है। तो हमने एक फोल्डर क्रिएट किया हुआ है, फोल्डर का नाम क्या है, Images नाम है। तो मैं यहाँ पे आता हूँ एंड एक वेरिएबल मैंने यहाँ पे क्रिएट कर लिया। Let's take an example dollar folder, ये एक वेरिएबल है, इसकी जगह पे आप कुछ और नाम यूज़ कर सकते हो। मैंने कहा डॉलर फोल्डर इक्वल्स टू ये। एक काम करते हैं, ये हमने ऑलरेडी ऊपर लिखा हुआ है तो मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ क्योंकि हम कोड हल्का हल्का चेंज कर रहे हैं समझाने के हिसाब से। यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, नाम लेकर के आएगा, टेम्पररी नेम लेकर के आएगा और उसको फोल्डर के अंदर प्रॉपरली ये यहाँ पे मूव करेगा। फिलहाल नहीं करेगा बट आपको समझाने के लिए। अब मैं आपको यहाँ पे इसको इको करके दिखाता हूँ। तो मैंने कहा इको, कोई भी डबल कोट का यूज़ नहीं करना है क्योंकि वेरिएबल को मैं यहाँ पे प्रिंट कर रहा हूँ। तो मैंने कहा जो फोल्डर है ना, जरा उसको मुझे एक बार प्रिंट करके बता कि हो क्या रहा है। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, अगर ऊपर हैश लगा है तो उसको डिलीट मार के एंटर करना ताकि प्रॉपरली रिप्लेस हो जाए। आप देख रहे हो स्लैश Images लिख करके आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे कोई फाइल सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे आकर के ओपन करता हूँ तो स्लैश Images आपको फिर भी देखने को मिलता है। ठीक है, it means ये Images के फोल्डर में जाएगा लेकिन अभी नहीं गया। अभी अगर यहाँ आकर के देखेंगे तो ये खाली पड़ा हुआ है। ठीक है, ऑलराइट, सो एक चीज़ तो स्लैश Images नहीं आएगा, Images स्लैश आएगा, जिसका प्रूफ है कि ये एक फोल्डर है। अब फोल्डर के अंदर भेजना क्या है, मैंने कहा भाई फोल्डर स्लैश के बाद जो मुझे बता रहा है इस जगह पे Images स्लैश, वो ठीक है, इसके बाद फाइल नेम भी तो बता कि अपलोड क्या हो रहा है। तो इसके लिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, कंकैटिनेशन का यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे। तो इस जगह पे आकर के हमने डॉट लगा दिया एंड उसे पेस्ट कर दिया। Images फोल्डर के अंदर इस फाइल नेम को बेसिकली इस चीज़ को अपलोड करना है। तो अब अगर मैं यहाँ पे आकर के एक बार रिफ्रेश करके दिखा दूँ तो हमारा था ये कुणाल डॉट पी एन जी, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो ये प्रॉपरली हमारा इतना पोर्शन काम कर रहा है, लेकिन स्टिल मेरे फोल्डर के अंदर कुछ अपलोड नहीं हुआ अभी भी।
ऐसा नहीं है कि आप लिख दोगे और अपलोड हो जाएगा, नो। अभी तक हमने नेम पे और टेम्परेरी नेम पे डील नहीं किया, हमने उसको बुला लिया है लेकिन इसका यूज़ अभी तक हमने नहीं किया। जैसा कि मैंने आपको बताया PHP के अंदर आपकी जो ओरिजिनल फाइल है उसका एक टेम्परेरी फाइल बनता है, उसी का हमें यूज़ करना है। तो अब मुझे जो टेम्परेरी फाइल बन रहा है वो टेम्परेरी लोकेशन पे स्टोर हो रहा है, उसको टेम्परेरी लोकेशन से उठा करके मेरे इस Images के फोल्डर में मूव करना है, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए भी हमारे पास एक फंक्शन ऑलरेडी यहाँ पे बना हुआ है। मैं यहाँ पे आता हूँ, कौन सा फंक्शन यूज़ करेंगे हम लोग, वो है आपका move underscore uploaded underscore file, ठीक है। इस फंक्शन को दो पैरामीटर चाहिए होता है। पहले पैरामीटर के अंदर आपको बताना पड़ता है कि फाइल को कहाँ से पिक करना है, दूसरे पैरामीटर के अंदर आपको बताना होता है कि फाइल को कहाँ पे अपलोड करना है, या फिर ये कह लो कि कहाँ पे मूव करना है, ठीक है। जब मैंने आपको एरे को प्रिंट करके दिखाया तो आपने देखा कि एक टेम्परेरी लोकेशन के अंदर वो पड़ा हुआ है, उसको हमने टेम्परेरी नेम नाम के वेरिएबल में स्टोर करा लिया। तो मैंने इसको कह दिया कि भाई फाइल को ना उसकी टेम्परेरी लोकेशन से पिक कर ले और टेम्परेरी लोकेशन से उठाने के बाद कहाँ मूव कर देना है उसको, Images के फोल्डर में। Images का फोल्डर किसके अंदर स्टोर करा लिया हमने, डॉलर फोल्डर नाम के वेरिएबल में। तो इसको कॉपी कर रहा हूँ, इस जगह पे ला करके पेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे आकर के आपको सेमीकोलन लगा देना है। तो अब क्या होगा, फाइल को टेम्परेरी लोकेशन से पिक करेगा और उसको फोल्डर के अंदर मूव कर देगा। आपको इसको सेव करना है। मैं एक तरफ यहाँ पे अपना फोल्डर ओपन कर लेता हूँ, दूसरी तरफ हमारा ये फाइल। तो मैं इस जगह पे आ गया ताकि आप पीछे भी देख सको। मैंने इसको एक बार हैश हटा करके रीलोड किया, चूज़ फाइल के ऊपर क्लिक किया और यहाँ से मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ, ओपन पे क्लिक कर रहा हूँ और जैसे ही मैंने यहाँ पे अपलोड फाइल के ऊपर क्लिक किया, आप देखोगे कुणाल नाम का एक फोल्डर, सॉरी इमेज जो है वो यहाँ पे आ चुका है, जिसको आप देख पा रहे हो। जो हमारा फोल्डर था उसके अंदर कुणाल हमारा प्रॉपरली यहाँ पे आ चुका है। मैं एक काम करता हूँ, आपको कुछ और Images भी अपलोड करके दिखा देता हूँ। मैंने अगेन यहाँ पे क्लिक किया एंड यहाँ पे मेरे पास एक और इमेज है, मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, ओपन के ऊपर क्लिक किया, अपलोड के ऊपर क्लिक किया, तो Images आपका प्रॉपरली आ जाएगा। कहता है Images फोल्डर में ये उसका नाम है, डॉट पी एन जी उसकी टाइप है। अब इतने कोड से क्या हुआ ना, मैं अपने फॉर्म के ऊपर एक File Upload लगा सकता हूँ और यूज़र से उसकी फाइल्स को अपलोड करा सकता हूँ। जैसा कि हमने डेमो में चेक किया, एक मॉड्यूल हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अभी इसका डेटाबेस से कोई लेना देना नहीं है, करंटली ये मूव होकर के अपलोड हुआ है और एक फोल्डर के अंदर जाकर के स्टोर हो चुका है। बाकी का काम हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से उसे चेकआउट कर सकते हो। मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अब तक पसंद आया होगा और आपने इतना कुछ यहाँ पे बना करके रेडी कर लिया होगा। मेक श्योर डिस्क्रिप्शन को चेक जरूर करें और पूरी प्लेलिस्ट को भी आप जाकर के देख सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दें। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.